दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में बड़ा हादसा, कुरकुरे नूडल्स फैक्ट्री में बॉयलर फटने से सात की मौत, कई घायल। जी हां, बेला औद्योगिक क्षेत्र के फेज टू में रविवार की सुबह साढ़े नौ बजे ईशान स्नैक्स फैक्ट्री का बॉयलर फटने से सात लोगों की मौके पर मौत हो गई, नौ लोग घायल हो गए, पांच की गंभीर स्थिति में एसकेएमसीएच में इलाज चल रहा है। शाम तक सात लाशें निकाली जा चुकी है। आशंका है कि यह संख्या और बढ़ सकती है। वहीं दर्जन भर अन्य जख्मियों को प्राथमिक इलाज के बाद घर भेजा गया है। आपको बता दें कि जोरदार धमाका होने के कारण आसपास के भवनों और उद्योगों को भारी क्षति हुई है। बियाडा के ईडी ने पूरे मामले की जांच का आदेश दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ मुजफ्फरपुर हादसे पर सीएम नीतीश कुमार ने जताया दुख, मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए देने की घोषणा। जी हां, बिहार के मुजफ्फरपुर में नूडल्स फैक्ट्री का बॉयलर फटने से दस लोगों की मौत की खबर पर सीएम नीतीश कुमार ने दुख जताया है। सीएम नीतीश कुमार ने मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। हालांकि घटनास्थल पर अभी बचाव राहत कार्य जारी है। आपको बता दें कि रविवार सुबह मुजफ्फरपुर के बेला औद्योगिक क्षेत्र में मोदी कुरकुरे और नूडल्स फैक्ट्री में बॉयलर फट गया था। इससे 10 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। वहीं बड़ी संख्या में लोग घायल भी हुए हैं। आसपास की फैक्ट्रियों के लोगों की भी घायल होने की सूचना है। मौके पर एसपीडीएम सहित कई आला अधिकारी मौजूद रहे। मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। बताया जा रहा है कि बॉयलर फटने का धमाका इतना तेज था कि पाँच किलोमीटर तक इसकी आवाज सुनी गई। धमाके के कारण बगल चूड़ा और आटा फैक्ट्री भी क्षतिग्रस्त हो गई। अगली बड़ी खबर, आज से बदलेगा बिहार के मौसम का मिजाज, कई इलाकों में बारिश के असर, गया रहा सबसे ठंडा। जी हाँ, बिहार में सर्दी का सितम जारी है। पटना सहित कई जिलों में तापमान में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। इसी बीच हवा का रुख बदलते ही ठंड से आंशिक राहत मिली है। पिछले तीन चार दिनों के मुकाबले अब न्यूनतम पारा तीन से चार डिग्री तक ऊपर चढ़ा है। मौसमविदों के अनुसार मौसम में हुए बदलाव की वजह से हवा की दिशा में बदलाव और न्यूनतम पारा में बढ़ोतरी हुई है। आज से कुछ इलाकों में बारिश होने की संभावना है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक सुबह में कुहासा बढ़ेगा, कुछ जगहों पर कुहासे में सघनता आएगी। पटना में भी सुबह शाम इसका असर दिखेगा। 27 दिसंबर से बादलों का बसेरा सुबह के आसमान में दिखने लगेगा।
अट्ठाईस और उनतीस दिसंबर को पटना, नालंदा, गया, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल में हल्की या मध्यम बारिश होगी। वहीं उनतीस दिसंबर को पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सिवान, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, वैशाली ज़िले में हल्की बारिश होगी। अगली बड़ी खबर, बीपीएसएससी एसआई भर्ती परीक्षा 2021 का प्रश्नों का स्तर रहा कठिन, जानिए संभावित कटऑफ। जी हाँ, बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा बाईस दारोगा सार्जेंट सहित अन्य पदों के लिए प्रारंभिक परीक्षा राज्य के विभिन्न केंद्रों पर रविवार को आयोजित हुई। पटना में पैंतीस हजार छात्रों के लिए संतावन केंद्र बनाए गए थे। राज्य भर में छह लाख पचासी हजार परीक्षार्थियों को शामिल होना था। छात्रों ने बताया कि इस बार के प्रश्न ज्यादा कठिन थे, प्रश्न कॉन्सेप्ट पर ज्यादा आधारित थे। प्रथम पाली 10 से 12 बजे तथा दूसरी पाली ढाई से साढ़े चार बजे तक चली। परीक्षा विशेषज्ञ गुरु डॉक्टर एम रहमान ने बताया कि सवाल कठिन थे। परीक्षा का कटऑफ जनरल का पैंसठ से अड़सठ, ओबीसी का बासठ से पैंसठ, ईडब्ल्यूएस का उनसठ से बासठ, एससी का बावन से चौवन, एसटी का तिरपन से पचपन, वहीं ईडब्ल्यूएस का साठ से बासठ तथा महिला का कटऑफ पैंतालीस से पचास जाने का अनुमान है। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना का बड़ा विस्फोट, पहली लहर की तरह मुंगेर से हुई शुरुआत। जी हां, तीसरी लहर की आशंका के बीच बिहार में एक बार फिर से कोरोना का बड़ा विस्फोट हुआ है। संक्रमण का यह ताजा मामला मुंगेर जिले से सामने आया है। आपको बता दें कि साल 2020 में जब बिहार के अंदर पहली लहर की शुरुआत हुई थी तो मुंगेर में ही सबसे पहले संक्रमित पाए गए थे। मुंगेर में बड़ी तादाद में कोरोना वायरस मिलने के बाद लोगों में अफरा तफरी मच गई है। अब एक बार फिर मुंगेर में एक साथ ग्यारह संक्रमितों की पहचान की गई है। यह खबर सामने आने के बाद मुंगेर के अंदर स्वास्थ्य महकमा हरकत में आ गई है। खबर है कि मरीजों में बीएमपी के जवान, महिला और बच्चे शामिल है। यह जानकारी सिविल सर्जन ने दी है। वहीं अगली बड़ी खबर, गया में एक दिन में सात कोरोना पॉजिटिव मिले। कोरोना के दूसरी लहर के बाद पहली बार एक साथ सात की रिपोर्ट आई पॉजिटिव, एक साल का बच्चा भी संक्रमित। जी हाँ, गया में एक दिन में सात कोरोना पॉजिटिव केस मिले हैं। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के शांत होने और ओमिक्रॉन के आने की आशंका के बीच पहली बार गया जिले में एक साथ लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। चौंकाने वाली बात यह है कि संक्रमितों में दो वर्ष के बच्चे भी शामिल है। फिलहाल जिले में कोरोना पॉजिटिव की संख्या दस हो गई है। फिलहाल कोरोना संक्रमित व्यक्ति को होम आइसोलेशन में भेज दिया गया है। खबर, बिहार में नहीं लगेगा नाइट कर्फ्यू, सीएम नीतीश ने कहा यहाँ की स्थिति सभी राज्यों से बेहतर, कोरोना गाइडलाइन को और सख्त किया जाएगा। जी हाँ, ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे को देखते हुए केंद्र ने सभी राज्यों को अलर्ट किया है। महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा और यूपी ने नाइट कर्फ्यू की घोषणा कर दी है। वहीं बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने नाइट कर्फ्यू की संभावना पर विराम लगाते हुए साफ किया है कि बिहार में फिलहाल नाइट कर्फ्यू की कोई जरूरत नहीं है। मुख्यमंत्री ने कहा है, बिहार की स्थिति सभी राज्यों से बेहतर है, यहाँ नाइट कर्फ्यू लगाने की जरूरत नहीं है। नीतीश कुमार ने यह बातें तब कही जब शनिवार को वह पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर उनकी प्रतिमा को माल्यार्पण करने पहुंचे थे। अगली बड़ी खबर, पटना के 24 सेंटरों पर नए साल में निःशुल्क लगेगी बिना सुई वाली जाइकोव डी वैक्सीन, एएनएम की ट्रेनिंग हुई पूरी। जी हाँ, नए वर्ष में पटना के लोगों के सामने कोरोना वैक्सीन का एक और विकल्प रहेगा। जिन्होंने अब तक कोरोना की कोई वैक्सीन नहीं ली है वे यह नई वैक्सीन ले सकते हैं। इसका नाम जाइकोव डी है, जिसे भारतीय फार्मा कंपनी जायडस कैडिला ने बनाया है। यह पूरी तरह से स्वदेशी है। इसकी खासियत है कि इसमें सुई नहीं होगी, इसे विशेष तरह के इंजेक्टर के जरिए लगाया जाएगा। ऐसे में दर्द बिल्कुल भी नहीं होगा। इसे 18 से अधिक उम्र के लोगों को लगाया जाएगा। इसको लेकर पटना में सारी तैयारियां पूरी हो चुकी है। डॉक्टर और एएनएम की ट्रेनिंग भी पूरी हो चुकी है। पटना में फिलहाल इसे 24 सेंटरों पर लगाया जाएगा, जिसमें ग्रामीण और शहरी दोनों ही जगहों के सेंटर शामिल है। अब केंद्र और राज्य सरकार के निर्देश मिलते ही और वैक्सीन की डोज जिले में आ जाने के बाद इसे लगाया जा सकता है। जानकारी के अनुसार इस जनवरी से पटना में लगने का काम शुरू हो सकता है। हालांकि अभी इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। आपको जानकारी के लिए बता दें कि जायकोव डी वैक्सीन का तीन डोज लगाया जाएगा। पहला डोज लगने के अट्ठाईसवें दिन बाद दूसरा डोज लगेगा और छप्पनवें दिन बाद तीसरा डोज लगाया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक के छात्रों को मिलेगी बड़ी सुविधा, सरकार ने शुरू की तैयारी। जी हां, बिहार में नए खुल रहे इंजीनियरिंग कॉलेजों एवं पॉलिटेक्निक के छात्र छात्राओं के लिए सरकार हॉस्टल भी उपलब्ध कराएगी। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की मांग पर भवन निर्माण विभाग इसमें आने वाले खर्च का आकलन कर रहा है। विभाग के अभियंता प्रमुख राकेश कुमार ने सभी कार्यपालक अभियंता को कहा है कि वे इसमें होने वाले खर्च की अनुमानित राशि के बारे में रिपोर्ट भेजे। आपको बता दें कि सरकार हर जिले में इंजीनियरिंग कॉलेज और पॉलिटेक्निक संस्थान खोलने की तैयारी में है। पॉलिटेक्निक संस्थानों का विस्तार करते हुए यह सुविधा हर अनुमंडल में भी उपलब्ध कराने की तैयारी है। इसके अलावा राज्य के 44 पॉलिटेक्निक संस्थानों के लिए भी हॉस्टल की व्यवस्था होगी। एक पॉलिटेक्निक में कुल 900 छात्र छात्राओं के लिए हॉस्टल की व्यवस्था करने को कहा गया है। अगली बड़ी खबर, पंचायत प्रतिनिधियों पर हमले को लेकर पुलिस हेडक्वार्टर का एसएसपी और एसपी को फरमान, मुखिया जी को आर्म्स लाइसेंस देने की भी तैयारी। जी हाँ, राज्य में पंचायत चुनाव खत्म होने के बाद नवनिर्वाचित पंचायत प्रतिनिधियों के ऊपर जानलेवा हमलों की घटनाएं बढ़ी है। इसे लेकर पंचायती राज विभाग ने पिछले दिनों चिंता जताई थी। मंत्री सम्राट चौधरी ने इस मामले में आवश्यक कार्रवाई के लिए गृह विभाग को पत्र लिखा था। अब इस मामले में पुलिस मुख्यालय में हरकत आ गया है। पुलिस मुख्यालय ने स्पष्ट तौर पर निर्देश जारी किया है कि ऐसी किसी घटना की आशंका को रोका जाए। साथ ही साथ पुलिस मुख्यालय में यह भी फरमान जारी किया है कि अगर ऐसी कोई घटना होती है तो मौके पर तुरंत एसएसपी और एसपी पहुंचे। वहीं पंचायत प्रतिनिधियों के ऊपर हो रहे लगातार हमलों को लेकर पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने एक बार फिर से चिंता जताई है। मंत्री चौधरी ने यह भी कहा है कि अगर आवश्यक हुआ तो पंचायती राज प्रतिनिधियों को आर्म्स लाइसेंस भी मुहैया कराया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में छियालीस हजार से अधिक प्रधान शिक्षकों की होगी नियुक्ति, शिक्षा मंत्री ने दी हरी झंडी। जी हाँ, छियालीस हजार से अधिक प्रधान अध्यापक और प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति की अधियाचना शिक्षा विभाग ने तैयार कर ली है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने शनिवार को इसको हरी झंडी दी है। अधियाचना का प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग के जरिए बिहार लोक सेवा आयोग को जाएगा। ये पूरी प्रक्रिया सोमवार को पूरी हो जाएगी। उम्मीद जताई जा रही है कि जनवरी के प्रथम सप्ताह तक बिहार लोक सेवा आयोग इन दोनों नियुक्तियों के लिए विज्ञापन जारी कर देगा। अगली बड़ी खबर, पीएम मोदी को बिहार से मिलेगा एक करोड़ पत्र। प्राइवेट स्कूल के बच्चे, टीचर्स, स्टाफ और अभिभावक लिखेंगे, विशेष राज्य के दर्जे की मांग करेंगे। जी हाँ, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, इसके लिए बिहार के प्राइवेट स्कूल के बच्चों सहित स्कूलों के शिक्षक कर्मी और अभिभावक प्रधानमंत्री को पत्र लिखेंगे। Private school and welfare association के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्यामलाल अहमद ने मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि इसकी शुरुआत नए साल में 2 जनवरी से किशनगंज से की जाएगी। प्रधानमंत्री को एक करोड़ पत्र भेजकर बिहार को विशेष राज्य के दर्जे की मांग की जाएगी। नीतीश कुमार लगातार यह मांग कर रहे हैं, उनकी इस मांग को प्राइवेट स्कूल मजबूती देगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में भी स्कूलों को मिलेगा स्वच्छता पुरस्कार। पहली बार राज्य के मानक पर चुने जाएंगे प्राइमरी और हाई स्कूल। बिहार दिवस पर मिलेगा अवार्ड। जी हाँ, केंद्र सरकार की तर्ज पर बिहार में पहली बार स्कूलों को स्वच्छता के पैमाने पर आकलन कर पुरस्कृत किया जाएगा। प्रखंड और जिला स्तर पर 5 मार्च को 10-10 स्कूलों को सम्मानित किया जाएगा। राज्य स्तर पर बिहार दिवस 22 मार्च को चयनित स्कूलों को पुरस्कार दिया जाएगा। प्रखंड स्तर पर चयन के लिए न्यूनतम तीन और जिला स्तर पर चयन के लिए चार रेटिंग अनिवार्य है। पुरस्कार के लिए बीएसबीपी वेब पोर्टल पर आवेदन अपलोड करने की अंतिम तिथि 31 दिसंबर तक है। खबर, बिहार पुलिस की अब नहीं चलेगी मनमानी, वर्दी में ही कर दी गई है ऐसी व्यवस्था। जी हाँ, बिहार पुलिस धीरे धीरे हाईटेक होती जा रही है। अब ट्रैफिक पुलिस की वर्दी में ही कैमरा लग गया है। इससे अब ट्रैफिक नियंत्रण के साथ साथ ड्यूटी पर तैनात ट्रैफिक पुलिसों के अफसरों व जवानों की गतिविधियों को भी नजर रखी जाएगी। वाहन के चेकिंग करते वक्त अब ट्रैफिक पुलिस की मनमानी नहीं चलेगी। दरअसल पटना, नालंदा समेत कई जिलों के ट्रैफिक पुलिस के अफसरों व जवानों की बॉडी वान कैमरे से लैस किया जा रहा है, यानी कि पुलिस की वर्दी में ही कैमरा लगा होगा, जिसको पहनकर ट्रैफिक पुलिस चालान काटेगी। ऐसे में उनकी मनमानी अब नहीं चल सके। आज के लिए आपका सवाल बताए गए दारोगा भर्ती परीक्षा में आपने कितना अटेम्प्ट किया है, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।